Hello student, my name is Manish. मैं इस वीडियो पर बात करने वाला हूं MP board high school examination class tenth subject mathematics के बारे में बताने वाला हूं। तो स्टूडेंट वीडियो को लाइक, शेयर और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर ले। इसका पीडीएफ टेलीग्राम ग्रुप पर मिलेगा। साथ ही साथ विजिट करें वेबसाइट को Parmeshwari Coaching डॉट कॉम पर, इसका पूरा सॉल्यूशंस आप वहीं पर ही देख पाएंगे। तो let's start. सही विकल्प चुनकर लिखे। संख्याओं चार और नौ का महत्तम समापवर्तक एचसीएफ क्या होगा? तो चार का अपवर्तक होगा आपका एक, दो और चार हो जाएगा। नौ का होगा एक, तीन और नौ होगा, तो इसका उभयनिष्ठ अपवर्तक हो जाएगा एक, तो इसका करेक्ट आंसर होगा एक। यदि किसी द्विघात बहुपद a x square plus b x धन सी के शून्यक अल्फा और बीटा हो तो अल्फा प्लस बीटा का मान क्या होगा? तो हम जानते हैं कि alpha plus beta equal to होता है माइनस बी अपॉन ए। रैखिक समीकरण का युग्म a one x b one y plus c one equal to zero तथा a two x b two y plus c two equal to zero कोई हल ना होने का जो शर्त होता है वो क्या होता है? A one upon a two होता है बराबर होता है b one upon b two और c one upon c two बराबर नहीं होता, दूसरा और तीसरा अनुपात बराबर नहीं होता है। इसका सार्वंतर ज्ञात करना है, द्वितीय पद माइनस पहला पद दो माइनस चार यानी कि उत्तर आ जाएगा इसका माइनस दो। इसको आधारभूत समानुपातिक प्रमेय से हल करेंगे। किसी त्रिभुज A B C D E समानांतर बी सी, ए डी का मान एक्स दिया, डी बी का मान एक्स माइनस दो, ए ई का मान एक्स प्लस दो तथा E C equal to x minus एक, तो एक्स का मान क्या हो जाएगा? इसको हल करने पर आया चार। थेल्स प्रमेय से इसको हल कर सकते हैं। उसके बाद बिंदुओं ए एक्स वन वाई वन और बी एक्स टू वाई टू को मिलाने वाली रेखा के मध्य बिंदु के निर्देशांक होंगे। तो मध्य बिंदु का निर्देशांक होता है दोनों निर्देशांकों को जोड़ देते हैं, एक्स के निर्देशांक को वाई के निर्देशांक को दो से भाग देते हैं। तो यहाँ पर x one plus x two upon two, y one plus y two upon two हो जाएगा। चूज द करेक्ट ऑप्शन. तो फर्स्ट का आ जाएगा H C F four and nine का होगा वन। यहाँ पर बताना है if alpha and beta are the zeros of the quadratic polynomial a x square plus b x plus c then the value of alpha plus beta. Alpha plus beta is equal to minus b by a. तो यहाँ से बी ऑप्शन आ जाएगा थर्ड का, फोर्थ का हो जाएगा माइनस टू, फिफ्थ का आंसर आ जाएगा बाय बेसिक प्रोपोर्शनलिटी थ्योरम से इसका आंसर होगा फोर। मिड पॉइंट का कोऑर्डिनेट क्या होगा, X one plus X two upon two, Y one plus Y two upon two. रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। भाज्य बराबर होता है भाजक गुणित भागफल प्लस शेषफल। घात दो की किसी बहुपद की अधिकतम कितने शून्यक हो सकते हैं, दो शून्यक होता है। यहाँ पर विविध का डिस्क्रिमिनेंट का फॉर्मूला बताना है, B square minus four A C होता है। समानांतर श्रेणी A, A plus D, A plus two D, A plus three D का एनवा पद क्या हो जाएगा, A plus N minus one D होता है, जहाँ पर एन पदों की संख्या, ए होता है प्रथम पद, डी होता है सार्वंतर दो पदों के बीच का अंतर। वे सभी आकृतियां जिनका आकार समान हो परंतु इनके माप समान होने का आवश्यक नहीं है, डैश आकृतियां कहलाती। कौन सी आकृति, सिमिलर यानी कि समरूप कहलाता है। उसके बाद बिंदु चार और जीरो डैश अक्ष पर स्थित है, तो ये आ जाएगा एक्स अक्ष, यहाँ पर आएगा एक्स अक्ष। वृत्त की एक छेदक रेखा वृत्त को डैश बिंदु पर प्रतिच्छेद करती, तो छेदक रेखा दो बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करती है। Fill in the blanks, dividend equal to होता है divisor into quotient plus remainder, तो फिलअप में आएगा डिवाइजर। और polynomial of degree two can have maximum dash zeros, तो आंसर आ जाएगा टू। डिस्क्रिमिनेंट का formula B square minus four A C. Arithmetic progression का इसका nth terms होगा A plus N minus one D. All those figure which have the same shape but not necessarily the same size are called similar figure कहते हैं। The point four zero lie on four और जीरो, यहाँ पर आपका एब्सिसा इज फोर, आपका इसका होगा X axis. A second line of a circle intersect the circle at dash point, तो इसका आंसर आ जाएगा two point. Fill in the blanks हो चुका है। अब उसके बाद देखते हैं सही जोड़ी मिलाइए। Match the following, cosec square theta minus one, इसका होता है आपका cot square theta. Sec theta inversely proportional होता है कॉस थीटा का, तो वन बाय कॉस थीटा हो जाएगा। One minus cos square theta equal to होता है sine square theta. Cot thirty degree की वैल्यू अगर नहीं जानते हैं तो इसको टेन थीटा से भी निकाला जा सकता है। One by tan thirty degree equal to आपका आ जाएगा रूट थ्री, क्योंकि टेन थर्टी डिग्री की वैल्यू होती है आपका वन बाय रूट थ्री, और इसका इन्वर्सली कर देंगे तो रूट थ्री आ जाएगा। कॉस नाइन्टी माइनस थीटा क्या होता है, साइन थीटा होता है, और इसका मान जब प्राप्त करेंगे तो ये आ जाएगा।
मैच द फॉलोइंग यहाँ से देख सकते हैं। उसके बाद एक शब्द एक वाक्य पर उत्तर देना है। ये ग्राफ दिया है, यहाँ पर शून्यक बताना है। तो शून्यक कैसे फाइंड आउट करते हैं, तो यहाँ पर कितने बार अक्षों का यहाँ पर कटान हुआ है, एक्स अक्ष कितने बार कटा है, यहाँ पर एक बार इसको काटा गया है एक्स अक्ष के द्वारा y equal to P x पर, तो इसका शून्यक होगा, जीरोस का जो नंबर्स होंगे वो वन होंगे। मानक समीकरण होता है A x square plus B x plus C होता है। किसी द्विघात समीकरण के विविधकर का मान डिस्क्रिमिनेंट जीरो हो तो इसको मूलों की जो प्रकृति होती है, नेचर ऑफ द रूट होता है, वो रियल एंड इक्वल होता है। वृत्त की परिधि का सूत्र क्या होता है, टू पाई आर होता है। शंकु का आयतन होता है एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर एच होता है। इसका समानांतर माध्य सभी पदों का योग बटे पदों की संख्या हो जाएगा। तो यहाँ से तीन और तीन हो गया छः, चार दस, पाँच पंद्रह, पाँच बीस, बीस बटे हो जाएगा ये पाँच, यानी कि चार उत्तर आ जाएगा इसका। किसी निश्चित घटना की प्रायिकता कितना होता है, एक होता है। आंसर इन वन वर्ड पर जहाँ आंसर देना था, फर्स्ट का आंसर आ जाएगा वन, क्योंकि एक्स एक्सिस को इंटरसेक्टिंग यहाँ पर वन टाइम्स हो रहा है, तो इसका नंबर ऑफ जीरोस होंगे वन होंगे। तो यहाँ से पूरे आंसर्स आपको हिंदी मीडियम में जो बताया वही आंसर इसमें भी रहेगा। उसके बाद ट्रू और फॉल्स बताने हैं। दो धनात्मक पूर्णांक ए और बी दिए रहने पर ऐसी अद्वितीय पूर्ण संख्याएं क्यू और आर विद्यमान है, A equal to B Q plus R. तो यहाँ पर एक कंडीशन दिया हो तो ये क्या है आपका ट्रू स्टेटमेंट है, ट्रू यहाँ पर आएगा। वृत्त का क्षेत्रफल टू पाई आर स्क्वायर, जहाँ आर वृत्त की त्रिज्या है, तो ये क्या है, फॉल्स है। वृत्त का क्षेत्रफल एरिया ऑफ सर्कल होता है पाई आर स्क्वायर होता है। गोले का संपूर्ण पृष्ठ टू पाई आर स्क्वायर, जहां आर गोले की त्रिज्या है, तो ये क्या होगा, असत्य होगा। गोले का संपूर्ण पृष्ठ क्या होता है, चार पाई आर स्क्वायर होता है। माध्य माध्यिका एवं माध्यक के मध्य संबंध है दो गुणा माध्यक इक्वल टू बहुलक प्लस तीन माध्य, ये गलत है, फॉल्स स्टेटमेंट है। उसके बाद there can be infinite number of tangent to a circle, तो एक वृत्त से अनंत स्पर्श रेखाएं खींची जा सकती है, तो सत्य होगा। If the probability of a event P then zero is greater than R equal P and greater than R equal one, तो ये क्या होगा, फॉल्स होगा। उसके बाद ये सारे क्वेश्चन का भी सॉल्यूशंस आपको टेलीग्राम ग्रुप पर मिल जाएगा, वहाँ पर जाकर देख सकते हैं। कोई भी डाउट हो तो कमेंट पर मैसेज करें और इन्हीं में से आपके क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम पर पूछे जाएंगे। और जो भी अपडेट है, जैसे भी क्वेश्चंस और आते हैं तो आपको अपडेट कर दिया जाएगा टेलीग्राम ग्रुप पर, तो टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन जरूर कर ले, वेबसाइट पर विजिट करें, वहाँ पर इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस डालते रहता हूं, तो वहां पर आप देख सकते हैं सारे क्वेश्चंस आपका जो सॉल्व द इक्वेशन आपको पूरा करना है, ये सब क्वेश्चन में से आपका इजी ही क्वेश्चंस आएंगे इस बार। जैसे जैसे आप चैप्टर्स देखेंगे उसी के बेस पर जो ब्लूप्रिंट है उसके हिसाब से पढ़े, इधर उधर आपको जाने की ज़रूरत नहीं। रैखिक युग्म को प्रतिस्थापन विधि से हल करना है। Solve the linear pair equation very important है। जो नीचे की ओर आप क्वेश्चन देख रहे हैं इनका भी सॉल्यूशंस आपको टेलीग्राम ग्रुप पर मिल जाएगा, तो टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर ले। तो have a good day, thank you for watching video, subscribe the channel, thank you.